सो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप फेसबुक मैसेंजर यूज़ करते हैं और यहाँ पर जैसा कि आप देख भी सकते हैं फेसबुक मैसेंजर में आपको यहाँ पर एक्टिव्स देखने को मिल जाते हैं कि कौन-कौन से लोग जो है एक्टिव हैं, ऑनलाइन हैं। तो अगर आपको ये activestatus जो है शो नहीं हो रहा है कि आपको पता नहीं चल पा रहा है कौन एक्टिव है कौन नहीं है, यहाँ पर देख भी सकते हैं ग्रीन कलर का यहाँ पर एक बना हुआ है सिंबल, इससे पता चल जाता है कि कौन-कौन बंदा यहाँ पर जो है ऑनलाइन बैठा हुआ है, एक्टिव है अभी। तो ऐसे में अगर आपको पता नहीं चल पा रहा है कौन एक्टिव है तो इसमें आपको करना क्या है इसको शो करने के लिए, और यहाँ पर आप एक छोटी सी सेटिंग होती है उसको यहाँ पर आप जो है अनेबल डिसेबल करना पड़ता है। उसके लिए आपको मैसेंजर को ओपन करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं मैसेंजर ओपन करेंगे कुछ इस तरह से आएगा। ऊपर की तरफ थ्री लाइन से इस पर क्लिक करिए। अब यहाँ पर राइट साइड में ऊपर की तरफ एक सेटिंग का आइकन है, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर लेंगे, अब सेकंड नंबर पर आप देखिए activestatus लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब कई लोग करते क्या हैं, इसको बंद कर देते हैं, मतलब आप भी दूसरे पर्सन को शो नहीं होंगे एक्टिव हैं या नहीं हैं अगर आपने बंद करके रखा है तो। इसको जो है यहाँ पर आप जो है अपने हिसाब से सेटिंग कर लीजिएगा। Until I change for one hours, यहाँ पर दिखा रहा है कि आप जो है activestatus को कितने टाइम के लिए बंद करना चाहते हैं, एक घंटा, आठ घंटे, और यहाँ पर कस्टम अपने हिसाब से भी आप कर सकते हैं। यहाँ से इसको बंद कर दीजिएगा। ये सेटिंग्स जो है आपकी यहाँ से बंद कर देनी है, नहीं सॉरी बंद होंगी तो ऑन कर देनी है। तो आप जो है देख पाएंगे आपका activestatus शो होने लग जाएगा। ये आपकी बंद होंगी गाइस, ठीक है, आपको ऑन करनी है। जैसे ये है ऑन कर देनी है तो बैक आ जाना है। ऑन करने के बाद देन बैक आना है। प्रॉब्लम अगर फिर भी सॉल्व नहीं होती है तो यहाँ पर आपको प्ले स्टोर में आना है और अपने जो है मैसेंजर को एक बार सर्च कर लेना है। तो मैसेंजर को सर्च कर लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मैसेंजर आ चुका है। यहाँ से अगर आपको मैसेंजर का अपडेट आया हुआ है फेसबुक मैसेंजर का, तो अपडेट ज़रूर कर लें, क्योंकि आप अपडेट नहीं करते हैं तो मे बी टेक्निकल इशू होने की वजह से प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो अपडेट करने के बाद प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर नहीं करेंगे तो यहाँ पर जो एक और काम आप कर सकते हैं, लॉन्ग प्रेस करिए इस पर और यहाँ से इसको अनइंस्टॉल कर लीजिए। आपको जो है अपने मैसेंजर को अनइंस्टॉल करना और फिर से री इंस्टॉल कर लेना है प्ले स्टोर में जाने के बाद। एक बात का ध्यान रखिए, आप किसी वेबसाइट से मत करिएगा, आपको जो प्ले स्टोर से ही इसको इंस्टॉल कर लेना है। तो आप देखेंगे फिर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम बनी रहती है मुझे comment करके बताइएगा, मैं और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till bye, take care, love you.